नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, कल HTET की तीनों लेवलों की ऑफिशियल आंसर की को जारी किया जा चुका है, लेकिन साथ में एक जो अलग से लेटर है वो भी जारी किया है भिवानी बोर्ड ने HTET के रिगार्डिंग, जिसमें किसी भी व्यक्ति को अगर किसी भी कैंडिडेट को आंसर की पर ऑब्जेक्शन है, किसी पर्सन पर ऑब्जेक्शन है, तो वो चार तारीख से लेकर छः तारीख शाम पाँच बजे तक अपना जो ऑब्जेक्शन है वो दर्ज करवा सकता है। लेकिन इसमें बड़ी बात ये होगी, एक हज़ार रुपये प्रति पर्सन के लिए आपको निर्धारित जो शुल्क है वो जमा करवाना होगा। दोस्तों, ये बड़ी अपडेट है कि अगर आंसर की में कोई ऑब्जेक्शन आपको लगता है, कोई पर्सन गलत लगता है, उत्तर गलत लगता है, तो ऑब्जेक्शन का जो पोर्टल है खोल दिया गया है। चार तारीख से लेकर यानी आज से लेकर छः तारीख तक आप ऑब्जेक्शन कर सकेंगे। एक हज़ार रुपये प्रति पर्सन यानी बहुत ज़्यादा फीस जो है आपको चुकानी पड़ेगी। प्रति पर्सन की एक हज़ार रुपये बोर्ड की वेबसाइट पर जारी किए गए पोर्टल पर ऑनलाइन दर्ज करवानी होगी। यदि किसी पर्सन के संबंध में दर्ज करवाई गई आपत्ति सही पाई जाती है तो उस पर्सन के लिए जमा करवाया गया शुल्क परीक्षा परिणाम घोषित होने से तीन मास के अंदर संबंधित अभ्यर्थी द्वारा उपलब्ध करवाए गए बैंक खाते में वापस कर दिया जाएगा। दिनांक छः से पाँच बजे के बाद प्रश्न पत्र व उत्तर कुंजी के संबंध में किसी भी माध्यम से होने वाली आपत्ति पर फिर कोई विचार नहीं किया जाएगा और इसके बारे में कोई भी जो पत्राचार है वो नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, बड़ी अपडेट है HTET के बारे में कि आप तीनों लेवलों में, चाहे लेवल वन हो पीआरटी का, लेवल टू टीजीटी का हो या लेवल तीन पीजीटी का हो, अपनी जो उत्तर कुंजी है उसमें अपने प्रश्नों का मिलान करने पर अगर आपको लगता है कोई प्रश्न गलत है, ऑब्जेक्शन उस पर लगा जा सकता है, तो आपको विद प्रूफ अपने जो ऑब्जेक्शन है वो लगाने होंगे। चार तारीख से लेकर छः तारीख तक ही ये जो पोर्टल है खुला रहेगा ऑब्जेक्शन के लिए। प्रति पर्सन एक हज़ार रुपये की जो फीस है वो आपको देनी होगी। हालांकि फीस दोस्तों ज़्यादा है, लेकिन अगर आपको जेन्युइन लगता है ऑब्जेक्शन तो आप ज़रूर लगाएं, और अगर वो सही पा जाता है तो वो जो फीस है वो आपको रिफ़ंड कर दी जाएगी। तो दोस्तों, बड़ी अपडेट है HTET के बारे में। आंसर की को भी कल अपलोड किया जा चुका है और साथ में ऑब्जेक्शन का जो लिंक है, पोर्टल है, वो भी खोल दिया गया है। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।